कि लांस हमने के वारे में पढ़ाता उसके बारे में जो इसका डीटा था उसका डेरिवेशन तो भू पड़ा उसके बाद में हम ने हुए एक्सराइज के एक्जांपल्स कि एक्सराइज कर दिए आपको आइजोग कि आप लोगों ने कर लिया होगी अब एक्सरसाइज 9.1 उससे पहले एक्जामपल्स किसी बच्चे को कोई एक्जामपल में क्वेरी हो तो एक्जामपल नमबर टाइप करें चैट में एक्जामपल नमबर टाइप कर दो किसी बच्चे को कोई एक्जामपल में क्वेरी हो पर्टिकूलर एक्जामपल तो वह टाइप कर सकता है नहीं है चलिए फाइन तो फिर एक्सरसाइज में किसी को कोई क्वेरी हो तो टाइप करो एक्सरसाइज 911 के फिशन नमबर 126 में किसी को क्वेरी है तो बोलो क्वेरी है तो यह टो बात शोन आत शोटरी तोच्टा को किसी दोट्टिकूर आत शोटरी किसी दोट्टिकूर तोट्य। question number 7 to 10 any query is there question number 11 to 14 any query is there question number 14 बस उससे पहले किसी कुई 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 किस्छ नमर 14 से पहले इस्तिछ नई मैं कि ंदर न और there is any query before question number 12, question number 14 okay झाल कोई गोई निया फाइन शिश्या नमर फोर्टीन देखूं क्योश्य नमर फोर्टीन कह रहा है क्योश्य विल फोर्टीन यह विल्टीन ग्या, फोर्ट देखूं एफ्या, फोर्टीन ग्या, फोर्टीन n row d A n-2 where n is greater and equal to greater than 2 where n is greater than 2 तो इकोल नहीं है आपे. Then then find a n plus 1 divided by a n 4 n is equal to 1 to 5. 1 to 5. n is equal to 1 zom rakh nai saakta hai. Cya rakhin n is equal to 2. तो वो भी पॉसिवल नहीं हम इकोल नहीं लग रहा है एक ग्रेटर थैन टू है तब क्या रखिंग है इस इकल टू थ्री तो इस इकल टू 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 यह हम रखते हैं तो रिजल्ट क्या आएगा 3 रखा 3 3-1 3-2 यहीं कि 3-1 2 होगा 3-1 होगया वेले पुट कर दो इस मिलर्ली आइस इकल टू फॉर्पुट करूं तरी कितना है हमारा टू और टू कितना है ए टू हमारा वान ए रिजल्ट क्या आगया थ्री एन इस इकल टू फॉर्पुट कर दो तो यह हो जाएगा आपका ए फाइफ इस इकल टू ए फॉर्पुट प्लस ए थ्री चीके बेटा तो ए फाइफ हो गया आपका थ्री प्लस टू यानी की थाइफ सिमिलर्ली ए इस इकल टू शिक्स भी निकालो प्लस टू शिक्स भी निकलती रहेगी और बच्ड वी उपने हैं अगला इस फ्याज़ कर दावो और दूध्या कर दावं टो यह तर दूदी और प्लस वन इवाइड बड़ाइड वाय है रे च्टेंड तो डिवाइड वान विच इवल टो वन वाइवान विच इवल टुन वान विच इवल टू टू पर गाएगा 3 divided by 2 which is 2 divided by 1 which is equal to 2 minus equal to 3 a4 divided by a3 that mean 3 divided by 2 minus equal to 4 5 divided by 3 and is equal to 5 is divided by a5 which is equal to 8 by 5 implies an plus 1 divided by an is equal to 1,2,3 by 2,5 by 3,8 by 5 and so on I hope I hope you get aہer I hope you get aہer किसी को कोई वेरी एक अभी भी निक्षिता पाइन दो कापी कर लो फटा फट कर दो कर दो प्हांग को कर दो कुछ पाइन कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 झेल झाल खृआ एक्जामपल फाइफ उसमें एसन गिवन है हमें एन पी प्लस वन बाइटू एन एन माइनस वन क्यूब इसन गिवन है और वो बोल रहा कॉमन डिफ्रेंस वाइंड गरो जो कि पी और क्या इक और निकालना कॉमन डिफ्रेंस के लिए सबसे ज्यादर रिक्वाइड क्या होता है सिरीज याने कि एवन एटू एट्री एफोर एन हमारे पास सिरीज की टर्म्स होने चीए अगर सिरीज की टर्म्स अविलेबल होगी तो उसकेस में क्या कर सकते हैं उसकेस् में हम तू माइनसे एवन करके एट्री मैनसे टू करके एफो मॉइनसे एथि करके टिफ्रेंस मैं दढ़ू कर सकते हैं तो अगर endors defense तो यह समझों जहां पर हमें सब निकालने के जुरुत नहीं है अगर मैंEntum यहां पर ऩर् निकाल दूँ माइन हो कि यह जो जी वने यह इसने कहा है किसका आधर की इसने खुद ने का ऑन है यह उसनेमे घी आपे या निछी है है और अर्त्मेटिकल क्लोक्रेशन है इसका मतलब कॉंवन य़्रेंस होगा और कॉंवन डिफरेंस होगा सिर्फ सबसे पहले हमने क्या किया एस एन माइनस वन बनाया एन की जैगा एन माइनस वन पी प्लस वन बाई टू एन माइनस वन एन माइनस टू और यह सबस्द सब्सक्राइब सब्सक्राइब एन माइनस मैं एन टू निकालो एएन इस इक्वल टू वाट एस एन माइनस एस एन माइनस वन since इसलिए यह ऐसा होता है therefore n is equal to sn की value क्या है हमारी n p plus 1 by 2 n n minus 1 q minus n minus 1 p minus 1 by 2 n minus 1 n minus ठीक है अब इसको देख रहा है अब इसको solve करूँ तो इसको solve करने पर क्या आएगा देखो n p plus 1 by 2 n n minus 1 q multiply करो यह बनगे माइनस का n p प्लस पी माइनस 1 by 2 n minus 1 को अंदर multiply कर दो क्या हो जाएगा n n minus 1 q minus 1 by 2 इस टर्म को एक साथ consider करो पूरा और इस पूरी टर्म को multiply कर दो n minus 2 से तो जब n minus 2 से किया तो एक बार तो n आ गया यह अला अब माइनस 2 आ जाएगा ठीक है n p से n p cancel इस फर्म से इस की यह टर्म कैंसल रिजर्ट इस वाट प्लस का पी यह को माइनस माइनस प्लस टू से टू कैंसल n minus 1 q यह हमारे पास में a n आ भी है ठीक है अब इस a n जो हमारी वैल्यू आ लिए है इस a n वैल्यू से आप निकालो देन एवन एवन क्या हो जाएगा पी प्लस वन माइनस वन क्यू विच इस पी प्लस जीरो क्यू यानि पी हो गया एवन हमारा n is equal to 1 पे निकाली ती है एट n is equal to 2 क्या हो जाएगी a2 is equal to p प्लस 2 माइनस वन क्यू विच इस p प्लस क्यू माइनस वन जो क्या है मारी p इंप्लाइज विच इस q यह हमारा कॉमन डिफ्रेंस आ लिए ठीक इडीज क्यूं कि इस वाल दुबार सुन्जा रहा हूं एसे एंट गिवन था एन इस इकल टो एन माइनस वन करके एन फाइंड किया एन फाइंड करने के बाद में उसमें हमने अन वराबर वन पूट करके एवन निकाला और फिर दी निकाला एटू माइनस एवन करके मैं यहां पर सारी स्विच क्यों नहीं बना रहा हूं यह लास्ट क्यूशन था आज का अब नेक्स्ट क्लास में हम इसमें देखते हैं किते एक्जाम्पल इस एक्सरसाइज में गेट। आख सिक्स तक एग्जामपल करने पहले किशन नमर कौनकौन से करने मों लगा दो एक्सामपल नमर फूर मैंने करा दिया फाइव शिक्स और 7567 आपको कडने किशन नमर वन वन टू थ्री फोर फाइव शिक्स सेवन एट नाइन टैन 11 12 12 तक्ये क्विश्टन से टैम करने 9.2 में 12 होगा नहीं आपसे 11 12 रहने से चलो टैन तक के क्विश्टन से टैम करने हैं 1210 और एग्जामपल में आपको अटैम करने कुश्टन नमबर 7 तक एग्जामपल नमबर 7 तक और कुश्टन समें 12 10 ऑफ एक्सरसाइज नमबर 9.2 ये आपका होगा ठीक है आइब आप लोगों को समझ में आ गया होगा यह बाकी फिर भी कोई कोई होगी तो हम नेक्स लेक्चर में ठीक है नेक्स लेक्चर में हम उसको एज़ा कोई आपका ले लेंगे जोगी एक्जामपल है चाहिप उसको सॉल कर लेंगे तो आप देखो क्या ना मैं वह एक्जामपल जो की इंपोटेंट है थोड़ा सा बीसिक समझाते हैं आपको वह वह उसके बाद में आपको अग्सथा इसलिए देता हूं दूस okay bye now I'm leaving the class I'm leaving the class